नमस्कार, the Uttarakhand news में आपका स्वागत है। सीमांत सहित अन्य जनपदों की मुख्य खबरों में भारतीय सीमा से लगी नेपाल के बैतड़ी में एक और जीप दुर्घटनाग्रस्त हो गई। हालांकि उसमें सवार चालक ने कूद मारकर अपनी जान बचा ली, किंतु वाहन के परखच्चे उड़ गए। मिली जानकारी के अनुसार आज सोमवार की सुबह पाटन नगरपालिका के ठाटा से सिगास गांव पालिका के हुंडे नामक गाँव के पास एक वाहन अचानक अनियंत्रित होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। बताया जा रहा है कि जीप चालक धर्म कुंवर यात्रियों को लेने जा रहा था। गनीमत रही कि उस वक्त जीप में यात्रियों के सवार न होने से जान बच गई। बैतड़ी जिला प्रहरी कार्यालय के प्रहरी नायब उप निरीक्षक दीपक गिरी ने बताया कि वाहन अचानक अनियंत्रित होकर गहरी खाई में जा गिरा, जिसमें जीप चालक धर्म कुंवर ने जीप से कूद मार दी, जिससे उनकी जान बच गई, लेकिन जीप के परखच्चे उड़ गए। जीप चालक धर्म कुंवर ने नेपाल प्रहरी को बताया कि जीप का ब्रेक फेल हो गया था, जिस कारण जीप चालक जीप को संभाल नहीं पाया और जीप दुर्घटनाग्रस्त हो गई। देहरादून के रीठा मंडी के निकट एक शव के मिलने पर क्षेत्र में सनसनी फैल गई। सूचना पर चौकी इंचार्ज व पुलिस टीम ने मौके पर पहुंचकर मुआयना किया तो पाया कि शव के गर्दन पर चाकू की चोट का निशान है। शव के पास ही एक पेपर काटने का चाकू पड़ा हुआ था, जिस पर खून लगा हुआ था। प्रथम दृष्टया मृत्यु चाकू से गर्दन पर आई चोट से होनी प्रतीत हुई है। मृतक की शिनाख्त शंभू पुत्र मोतीचंद निवासी बकुला थाना पडोना जिला कुशीनगर उत्तर प्रदेश, उम्र उनचालीस वर्ष के रूप में हुई है। मृतक शंभू पिछले चार महीने से सिंगल मंडी में अपनी पत्नी और एक बेटी के साथ किराए पर रहता था और पेंटर के रूप में मजदूरी करता था। उसकी पत्नी निर्मला का कहना है कि मृतक शंभू रात को खाना खाने के बाद कहीं बाहर चला गया था। यह भी जानकारी मिली है कि मृतक की पत्नी निर्मला ने कुशीनगर में अपने पति मृतक शंभू और उसके भाई भाभी और माता पिता के विरुद्ध दहेज उत्पीड़न का मुकदमा दर्ज करवाया था और वर्तमान में भी भरण पोषण का एक मुकदमा मृतक शंभू के खिलाफ चल रहा था। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। मौत के सभी संभावित वास्तविक कारणों की जानकारी के लिए एस एस बी देहरादून द्वारा अलग अलग चार टीमें बनाकर घटना की सत्यता के संबंध में लाभप्रद जानकारी संकलित की जा रही है। घटना के संबंध में मृतक के परिजनों से पूछताछ करने पर मृतक की नौ वर्ष की पुत्री द्वारा बताया गया कि उसके पिताजी एक दिन पहले पेपर काटने का चाकू लेकर आए थे, जो उन्होंने बैग में रखा था, जिसकी तलाश करने पर चाकू मृतक के घर से बरामद हुआ। पुलिस ने बताया कि घटना की गंभीरता के दृष्टिगत पुलिस द्वारा सभी पहलुओं की जाँच की जा रही है।
Uttarakhand की मुख्य खबरों के लिए कृपया हमारे the Uttarakhand news channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। साथ ही खबरों की विस्तृत जानकारी के लिए हमारे the Uttarakhand news portal से भी जुड़े रहें। धन्यवाद।